कानपूर चुनावी मैदाने में ताल थोक चुके कॉंग्रेस हेरलाइंग गटबंधन के प्रत्याशी आलोक मिश्रा ने हमारे समवाददाता से बताया कि हम कॉंग्रेस पार्टी के प्रत्याशी हैं। चुनाव जनता लड़ रही है, जनता त्रस्थ है, परेशान और बेरोजगार है, रोजगार नहीं है, अर्थ्विवस्था का भी बड़ा सवाल है। उन्होंने बताया कि कॉंग्रेस की कई बड़ी योजनाए हैं, सालाना एक लाख रुपे हर महिला को देंगे और बेरोजगारों को भी अधिक से अधिक योजनाए का लाब दिया जाएगा। कानपूर से समवाद दाता, सोहराप खान की खास रिपोर्ट, कैमरमन मोसन खान के साथ, देखे ये रिपोर्ट कानपूर रहा है, मैं अभी बूट है, और उसके लिए मैं कहता हूँ, तकली जनता रहाएं चनाव दो लएगा, इंग्या नाइस तो पीछे हो गई है, और जनता आगे है, क्योंकि जनता में आई विरोजगारी, दस्ता चाहाँ, और हर प्रिपे की गरीबी और घुरमत से क्यों परिशान हो गई है, और जनता का इतना प्रेम मिलना है, क्यों जनता ने प्रेकर दिया है, कि इस इंगासन खाली पर उति जनता आती है, ये दिनकर दिकीपा लिए लाजू हो रही है, लोगों ये अंदर उत्सा है, उत्सा है इस बात का है, कि जन्हों ने विरोजदारी और महगाई बढ़ाई है, उनको कार्ण पपर कहा पाना है, और हमारे यहाद से दो गैरंटी दी गई है, एक मौजमान को गैरंटी दी गई है, लोगों लोगों को जगर आप विरोजदार हो, तो आपको एक लाख उप गई है, और लुपी आप वाएक लिए यह गारंटी है, इस गारंटी के परोसे आंपूर से इंडिया रांस की की सुनिश्चिक गई है, जो है करवान पत्यासी बनाया, अलो कमसाजी को, उन्होंने बता कि कॉम्रेस पाल्थी की की तक है तो गारंटी आएंगी तो दी जाए झाल झाल